कभी ट्रैक्टर पर Chunavi Tau तो कभी पैदल, कभी चौड़ी चमचमाती सड़कों पर फराटा भरती कार तो कभी खस्ता हाल सड़कें। और इन सब के बीच Haryana में नेताओं की दौड़ और वादों का लॉलीपॉप का सिलसिला जारी है। आज Haryana में चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है। तमाम पार्टियों ने प्रचार के अंतिम दिन पूरी ताकत झोंक दी है। Chunavi Tau ने भी Haryana के अलग अलग शहरों से आपको चुनाव के हर एक रंग दिखाए, जिसमें सफर की शुरुआत हुई थी रोहतक से। Chunavi Tau ने रोहतक के हाई प्रोफाइल गांव गढ़ी सापला किलोई का सियासी नब्ज भी टटोला था, जहां से पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जीतते आए हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के गांव और शहर के बाद Chunavi Tau ने रुख किया एक और पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी बंसीलाल के शहर भिवानी का, जहां हमने उनके गांव गोलागढ़ में बंसीलाल की विरासत और रसूख को समझने की कोशिश की। भिवानी को मिनी क्यूबा क्यों कहा जाता है, यह भी समझने के लिए Chunavi Tau ने बॉक्सिंग ग्लोव्स भी पहने। बॉक्सिंग के दाव पेच आजमाने के बाद Chunavi Tau ने भिवानी की सड़क और नुक्कड़ों पर लोगों से उनकी राय पूछी, जिसके बाद शहर के चुनावी हवा का रुख साफ हो गया। भिवानी के बाद Chunavi Tau का काफिला दिल्ली से सटे झज्जर और बहादुरगढ़ पहुंचा। एनसीआर में शामिल बहादुरगढ़ की हालत तो बदली हुई नजर आई, लेकिन झज्जर अब भी विकास को तरस रहा है और कुछ लोग सरकार से परेशान नजर आ रहे हैं। सड़कों से होते हुए Chunavi Tau झज्जर के सरकारी अस्पताल पहुंचे। यहां मरीजों की हालत को देखकर पता चल गया कि यहां की हालत क्या है। Haryana के चुनावी मूड को भांपने के लिए Chunavi Tau एक और शहर पहुंचे। कहने को महेंद्रगढ़ Haryana का ऐतिहासिक शहर है, लेकिन शहर में दाखिल होने के बाद ही एहसास हो गया कि यहाँ के विकास की हालत क्या है।
चुनाव का प्रचार इस समय जोरों पर है। आप किसी भी गांव में पहुंचते हैं तो गांव में जो आवाज आपके कानों में आती है उसमें किसी ना किसी उम्मीदवार की किए गए कामों की तारीफ होती है। लेकिन गांव की पंचायतें क्या सोचती हैं, गांव में बैठे हुए लोग भले ही वो अपने किसी उम्मीदवार का इंतजार कर रहे हो, लेकिन वो सोचते किस तरह हैं, उनको क्या लग रहा है अहीरवाल में विकास हुआ या नहीं, या सरकारें किस तरह काम कर रही हैं, उसके लिए ज़रूरी है उन्हीं के मुंह से सुना जाए आखिर वो किस तरह देख रहे हैं।
अब की बार सरकार का कोई काम नहीं रहा, किसी गांव में कोई काम नहीं हुआ, बेरोजगारी इतनी बढ़ा दी, जो BA MA BSc वगैरह सारे बेचारे फैक्ट्रियों में धक्के खा रहे हैं, फैक्ट्री भी बंद करवा दी।
सरकार बढ़िया नहीं रही, सरकार बहुत घटिया सरकार, बहुत घटिया सरकार है।
बहुत घटिया सरकार,
प्रधानमंत्री का बहुत बढ़िया काम है, मोदी एक नंबर का है।
प्रधानमंत्री का वो नंबर एक। Haryana को कोई समझ सकता है क्या? देखो अभी बता रहे वो सरकार का काम खराब, लेकिन नरेंद्र मोदी का बढ़िया। आओ, Haryana को आसान नहीं है समझना।
सरकार कांग्रेस की आएगी जी। जो आप प्लेन ऊपर उड़ रहा था वो नीचे आ रहा है।
दिल्ली से सटे Haryana के एक और शहर मेवात की हालत से भी Chunavi Tau ने आपको रूबरू कराया, जहां पानी एक बड़ा मुद्दा है। नेता हर 5 साल पर पानी का वादा करते हैं, लेकिन वो वादा अब तक पूरा नहीं हुआ।
हम इस वक्त मेवात में हैं। मेवात के इन गांव में पानी की क्या समस्या है ये आपको खुद दिखाई दे सकता है। ये महिलाएं यहाँ एक कुएं के पास हैं। ये कुआं ही गांव में पानी का स्रोत है, यहीं से धुलना है, यहीं से पानी ले जाना है। ये कुआं है, इसके चारों तरफ मुंडेर भी नहीं है कि पानी लेने के लिए कोई सुरक्षित साधन हो। इससे पहले गांव में गांव में पानी पहुंचाया गया। इस बात की बहुत बारी सरकार ने बहुत सारे नारे लगाए कि उसने गांव गांव में पानी पहुंचाया।
मीर पर पानी ना हारो, 10-10 दिन ना पानी तो आ जा कहा 10 बार
दिन में दसियों बार आना पड़ता है।
हाँ, बेरबानी में गिर गया हम कई बार, बालक गिर गया, काल भी काल परसों बालक गिर गया 3-4 हम।
Haryana के एक और हाई प्रोफाइल शहर हिसार में भी Chunavi Tau ने चुनावी मूड को समझने की कोशिश की। चौधरी भजन लाल के शहर हिसार के गांव में स्वास्थ्य सेवाओं की हालत ऐसी है कि कई गांव में पीएचसी मेन चौपाल पर चल रही है।
ये हॉस्पिटल शिफ्ट होकर अब यहाँ तक पहुँच गया। ये गांव की चौपाल पर बना हुआ हॉस्पिटल है जिसको गांव के लोगों ने अपनी तरफ से दिया है। सरकार की तरफ से वो हॉस्पिटल वहाँ से वहाँ है या यहाँ है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कुछ स्टाफ है जिसमें से कुछ यहाँ मौजूद है, कुछ नहीं है।
पीएचसी का तो नाश कर रखा जी सरकार ने, सर ये सरकार ने कर रखा जी।
पूर्व मुख्यमंत्री भजन लाल के शहर हिसार के आदमपुर सीट से इस बार भी उनके बेटे कुलदीप बिश्नोई दांव आजमा रहे हैं, जिन्हें बीजेपी की सोनाली फोगाट से कड़ी टक्कर मिल रही है। ऐसे में हिसार के मन में क्या है, खुद यहाँ के लोगों की जुबानी सुनिए।
Haryana की राजनीति में हिसार एक ऐसा शहर है जहां औद्योगिकीकरण भी दिखता है और किसानों की हालत भी। इस शहर में बड़े बड़े नेता हुए, इस शहर को वीआईपी शहर भी माना जाता है, क्योंकि यहाँ अगर इसको स्टील नगरी कहा जाए तो इसके साथ साथ एक समय ये भजनलाल का शहर, तो फिर चौटाला यानी दुष्यंत चौटाला ने इस शहर की अगुवाई की। मतलब विकास में ठीक ठाक हिसार आप
ना ना, बढ़िया बढ़िया हो रहा है। इतना काम पहले कभी हुआ ही नहीं।
शहर
इस टाइम तो बहुत ही कमल कमल छर है, यो ही आवेगा और कहीं आना ही कोनी।
चाहे वो बेहतर रहा था यहाँ।
बहुत बेहतर है, बहुत चेंज हुआ अभी।
ऐसा प्रधानमंत्री पहले कभी नहीं आए और ना कभी आएंगे।
Chunavi Tau ने Haryana के एक और ताकतवर और रसूख वाले शहर की सियासी फिजा को समझने की कोशिश की और यह शहर था सिरसा।
सिरसा, Haryana की राजनीति में सिरसा इस बार इस बात का फैसला नहीं कर रहा कि विकास उस शहर का कितना हुआ, बल्कि सिरसा में इस बार ताऊ देवीलाल की राजनीतिक विरासत का फैसला होना है। इस सब के बीच सिरसा के विकास के मुद्दे जैसे कहीं छूट गए हों, क्योंकि दुष्यंत चौटाला हो या फिर ओम प्रकाश चौटाला खुद उसके सामने अपने दूसरे बेटे के साथ खड़े हों, वहां ये तय होना है कि ताऊ देवीलाल की विरासत को कौन सा हिस्सा संभालेगा।
सिरसा वही शहर है जहां से चौधरी देवीलाल और उनकी विरासत जुड़ी हुई है, जहां इस बार चौटाला परिवार में दुष्यंत और अभय चौटाला के बीच विरासत की जंग छिड़ी हुई है। तो वहीं आम लोग इस बात से परेशान हैं कि उनकी सड़कें अब तक नहीं बनी।
हम लोग सिरसा शहर में हैं, वही सिरसा शहर जो ताकतवर राजनेताओं का शहर है। इस शहर की सड़कों पर मैं हूँ। ये सड़क मेन बाज़ार की सड़क है। हम लोग इस समय मेन बाज़ार में घूम रहे थे और मेन बाज़ार में आते ही एक सड़क है। इस समय आवाज़ भी आ रही होगी आपको नेताओं के उस वाहन की जो वोट मांग रहे हैं। ये साथ के साथ गुजरती हुई गाड़ी बता रही है कि सिरसा के विकास के लिए वोटों का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि ये टूटी हुई सड़क से गुजर रहे हैं। इन्हीं लोगों से पूछते हैं, ये कब से टूटी हुई है सड़क जहाँ से जा रहे हैं?
ये तो कई दिनों से टूटी हुई है।
कई दिनों से या सालों से?
साल साल ही हो गए इसको तो।
ਜੋ ਕੁਛ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਸੀ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਸੜਕ ਦੀ।
इसमें तो आप जैसे लोगों को तो और दिक्कत है।
ਨਹੀਂ, ਪਾਣੀ ਗੰਦਾ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਸੜਕ ਟੁੱਟੀ ਪਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੱਲਣ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਥੋੜੀ ਹੈ।
सिरसा में जंग विरासत की है, तो वहीं यहाँ की जनता इस बार हुड्डा और खट्टर के नाम पर बटी हुई नजर आ रही है।
हुआ है पर ताऊ देवीलाल ने बहुत ज्यादा किया है।
देवीलाल ताऊ ने किया, उसके बाद उनके बच्चों ने
किया ही है, ओम प्रकाश चौटाला ने किया है।
बीजेपी ने कुछ नहीं कराया। कोई बीजेपी का वर्कर हो तो झूठ बोल रहा तो कोई इंसान चीज नहीं बोल दे, कोई बात नहीं।
हुड्डा साहब या अभय सिंह चौटाला, एक बताओ।
नहीं, हुड्डा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
ये तो चौटाला कह रहे।
मैं तो भाई हुड्डा साहब की बात कर।
अच्छा, आप हुड्डा साहब।
हाँ,
चौटाला
सिंह चौटाला आएंगे जी, अभय सिंह चौटाला
साहब की बात कर रहे हैं।
चौटाला साहब, चौटाला।
सिरसा के बाद Chunavi Tau ने Haryana के एक और शहर कैथल का सियासी मूड भी समझा, जहां दाखिल होते ही जींद बाईपास रोड आपको कहीं गुम नजर आएगी।
जींद बाईपास कैथल, यहां हम इस वक्त किसी शहर की एंट्री पर जब आप खड़े होते हैं तो आपको लगता है वो शहर के अंदर जाने का रास्ता देती हुई सड़क होती है, लेकिन आपको शहर में अगर सड़क ही खो जाए तो कैसा लगे। ये कैथल की शुरुआत है जो जींद बाईपास से शुरू होती हुई रोड है और यहाँ एक पूरी सड़क ही खो गई। आपको दिखेगा किस तरह से सड़क दोनों तरफ बनाई गई थी, यानी इस तरफ और इस तरफ। ये 4 लेन आप इस सड़क को कह सकते हैं। जब बनाया गया होगा करोड़ों रुपया आम आदमी का इस सड़क को बनाने में लगा होगा, लेकिन अब ये सड़क खो गई है क्योंकि ये सड़क अब आपको दूर तक अवैध पार्किंग के तौर पर ये ख़राब खड़ी गाड़ियां इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि ये सड़क कितने दिन से इसी तरह पड़ी होगी, बेहाल पड़ी होगी। कैथल की राजनीति में ये सड़क खोई हुई सड़क है जिसकी तरफ किसी राजनेता का कोई ध्यान नहीं होगा क्योंकि सालों से बंद पड़ी हुई ये सड़क दिख रही है मौजूदा हाल पर।
इस तरह से अगर हम कैथल के विकास की कहानी की शुरुआत करते हैं तो आपको पहले से ही दिखता है कि सड़कें बनती हैं, इसके लिए मांग होती है, लेकिन बनी हुई सड़क हो जाए इस तरह के उदाहरण आपको कभी कभी मिलेंगे। और कैथल की शुरुआत इसी तरह के उदाहरण से शुरू होती है। ये सड़क चलकर हम देखने की कोशिश करेंगे कि आखिर कहाँ तक हो गई, क्योंकि शुरुआत जो सबसे पहले शहर की शुरुआत है बाईपास से, हाईवे से। इस शहर में जब हम जींद की तरफ से घुसते हैं तो आपको एक खोई हुई सड़क दिखाई देती है।
कोई नहीं बढ़ा रहा जी, बल्कि यहाँ सड़क बार बार बैठ जाती है, बहुत परेशान है। धूल मिट्टी जिसके मकान है रहना गंदा हो रहा है, और वो मकान भी हमारे।
काम धंधा करे था उरे, दिखे खड्डे तो काम धंधा कहाँ था, जब से परेशान आप बाहर कपड़े भी नहीं।
जब से बीजेपी सरकार आई है नहीं, रणदीप सुरजेवाला कर क्या, जब से बीजेपी सरकार आई बुरा हाल है जी, व्यापारी का भी काम, जमींदार का, सबका। ये तो रणदीप का टाइम हो लिया जो काम होया था, कोई नेता आज तक आया नहीं, किसी ने संभाल दी।
जाहिर है Haryana की 90 सीटों का घमासान जबरदस्त होने वाला है। अब देखना होगा कि 21 अक्टूबर को Haryana की जनता किसके नाम पर मुहर लगाती है और 24 अक्टूबर को किसके हाथ बाजी लगती है। Haryana से धीरेन्द्र पुंडीर के साथ टीम न्यूज नेशन।